आखन सौभागे और पती की लंबी उम्र की कामना करने के लिए सुहागन महिलाएं इस प्रत को रखती हैं। सुहागन महिलाएं निर्जला रखकर तीज माता की पूजा करती हैं। हरितालिका तीज के दिन भगवान सीब और पारवती के साथ स्री गनेश जी की भी पूजा की जाती है। संकर पारवती और गनेश जी की पूजा करने के लिए आप सबसे पहले इनकी मीटी से तीनों की प्रतीमा बनाएं। इसके बाद भगवान स्री गनेश को तीलग करके उन्हें दुरूवा अरपित करें। इसके बाद भगवान सीब को फूल बिलपतर माला चड़ाएं। पारवती जी को सींगार का समान अरपित करें। फिन तीनों देवी देबताओं को बस्त्र चड़ाएं। और सभी देवी देबताओं को भोग लगाएं। फिर हरितालिका तीज की कथा सुनकर सभी देवी देबताओं की आरती करें। और अपने मन पसंद मनोकामना की पूर्थी करें। हैपी हरितालिका तीज।